गार्डनर बाई पैशन में आप सबका स्वागत है। आप सबको मेरा बहुत बहुत नमस्कार। बहुत सारे मित्र पूछते हैं कि आप इतनी सारी टोपियारी, इतनी सारी फिगर्स और इतने सारे bonsai कैसे क्रिएट कर लेते हैं। तो आज जो है मैं इसका राज आपके सामने खोलने जा रहा हूँ कि आम आदमी को ये भ्रम होता है कि बाज़ार में जो ये पाँच सौ पाँच सौ रुपये, हज़ार हज़ार रुपये के जो है चीज़ें मिल जाती हैं और ये बनाने में जो है बहुत मुश्किल होती है। नो डाउट कि थोड़ी मुश्किल तो आती है, इतना आसान भी नहीं है। तो ये देखिए, ये हमने एक एलिगेटर बनाया, देखिए आप कितना सुंदर इसकी, इवन आप अगर टेल भी देखेंगे तो बिल्कुल जैसे टर्न हुई हुई होती है वैसे ही टर्न दिया है। और इसकी ये बॉडी देखिए आप, और ये देखिएगा आप कि ये एलिगेटर का मुंह देखिए, बाकायदा खुला हुआ मुंह तो आप देख पा रहे हैं। तो ये, और ये देखिए ये bonsai ट्री है। आप नीचे की स्टेम देखिए कितनी थिकनेस लिए हुए है और बाकायदा रूट्स भी जो है इसके अच्छे से आ रहे हैं। तो इसका bonsai क्यों बनाया जा सकता है, इसमें फिगर्स क्यों बनाई जा सकती हैं, हम थोड़ी सी चर्चा पहले उस बात पे कर लेते हैं ताकि आप जान सकें। मतलब इससे अच्छा प्लांट तो मैंने देखा ही नहीं जो फ्री में लग जाता है, मतलब इसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। ये cuttings पड़ी हैं सारी जो हमने इसकी ट्रिमिंग से जो निकाली थी। हम इनको जो है अगर <clears throat> गाड़ देंगे किसी गमले में या किसी ज़मीन में या कहीं पे भी, तो ये सारे के सारे पौधे बन जाएंगे। मतलब ये खाली कटिंग कटिंग जो है पाँच सौ पौधे हैं, आप पाँच सौ पौधे इनसे बना सकते हैं। और बहुत सारी जो है आप अपने बिना पैसा खर्च करे जो है आप अपनी जो गार्डनिंग कर सकते हैं और एक किसी फील्ड के अंदर माहिर हो सकते हैं। तो मेरा पर्पस तो एक यही है कि जो आने वाली जनरेशन है वो जो है इनसे कुछ जाने और आगे सीखे, और मैं अपना अनुभव आपके साथ शेयर करता हूं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इससे लाभान्वित हो सकें। तो कई लोग कहते हैं कि आप इतनी ज़्यादा जो है लोगों को सिखा रहे हैं, आपके तो इतने व्यूज़ नहीं आएंगे, लेकिन लोग आपके इसको कॉपी करके व्यूज़ ले जाएंगे। मैं कहता हूँ कोई बात नहीं, किसी को फ़ायदा होगा तो मैंने देना सीखा है। तो एक छोटी सी कहानी है, वो मेरे को किसी ने सुनाई थी कि किसी ने पूछा कि भाई गरीब कौन होता है, तो उसने कहा कि गरीब वो होता है जिसको देना नहीं आता। तो बस मैंने देना सीख लिया है, मैं दे रहा हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो आप जो है मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ये देखिएगा, बेसिकली क्या है कि जब आपको किसी भी bonsai ट्री का निर्माण करना हो तो हम क्या करते हैं, हम बहुत बड़ा सा जो है गमला ले लेते हैं, उसके अंदर जो है हम आ, उसको लगा देते हैं और सोचते हैं कि जितना बड़ा गमला होगा उतना ज़्यादा बढ़िया जो है उसमें ट्री बन के आएगा। लेकिन ये सच्चाई नहीं है। अगर आप बड़ा गमला ले रहे हैं तो कम से कम आप उसके अंदर आठ दस शाखाएं जो है अलग-अलग थोड़ी-थोड़ी दूरी पे लगाएं ताकि सारी जो है डेवलप हो सके। देखिए इसको जो है रूट बाउंडिंग बहुत पसंद है। अगर ये रूट बाउंड नहीं होएगा तो ये डेवलपमेंट नहीं करता है उस ढंग से। लेकिन एक ये भी सच है कि अगर ये बहुत ज़्यादा रूट बाउंड हो जाएगा तब भी इसकी डेवलपमेंट जो है रुक जाती है। जैसे कि ये देखिए तीन इंच का पौधा है, सॉरी तीन इंच का गमला है, और तीन इंच के गमले में आप देख रहे हैं इतना बड़ा सा एक, तकरीबन मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आ, दो फुट जो है इसकी हाइट हो चुकी है, देखिए दो फुट का, और स्टेम की थिकनेस देखिए आप कितनी बड़ी है। कुछ और चीज़ें भी इसमें डालनी होती हैं, उसकी भी जिक्र हम किसी और वीडियो में करेंगे और या फिर अंत में करेंगे, तो आप इस जो है वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। ये देखिएगा ये कितना मोटा स्टेम है, आप देखिएगा इसका, है ना। तो ये ये पूरी एक ही चल रही है, एक ही उसके अंदर हमने दो डाल जो आई, हमने दोनों डालों को जो है डेवलप किया और ये एक Figure इसकी बनने को तैयार है। इसकी मैं आपको पूरा दिखाता हूँ, आप देखिए इससे क्या बन सकता है। और लेकिन मैंने बहुत ही ज़्यादा एक एक ऐसा मैंने इसके अंदर जानवर जो है ढूंढ लिया है, जो इससे मैं प्लान कर रहा हूँ, उसकी डेवलपमेंट की तरफ लगा हुआ हूँ। तो अभी मुझे मुश्किल क्या आ रही है कि ये छत पे पड़ा था, रूफटॉप मेरी गार्डनिंग के अंदर, तो ये डेवलपमेंट बहुत स्लो हो गई थी। तब मेरे को लगा कि अरे मैं कहीं गलती कर रहा हूँ, तो मैंने एकदम ध्यान आया कि ये तो रूट बाउंड हो चुका है, तो इसको जो है हमें नया पॉट देना चाहिए। तो अब मैं जो है दूसरा पॉट लेके आया हूँ बड़ा, इसमें इसको मैं शिफ्ट कर दूंगा। जब मैं इसको इसमें शिफ्ट करूंगा फिर जो है इसके ये पूरे इसके ऊपर जो है अच्छे से जो है नए फुटाव आ जाएंगे और इसकी ग्रोथ बढ़ जाएगी। देखिए ग्रोथ बढ़ जाने के बाद जब हम Figure बना रहे होते हैं ना, तब हमें जो अनवांटेड ग्रोथ होती है उनको हम हटा सकते हैं। लेकिन अगर ग्रोथ होएगी नहीं तो जो हमने विचार कर रखा है, जहां हमको पूरा भरा हुआ चाहिए, माना हम कोई Figure बना रहे हैं, जैसे अब ये Figure थी, इसके लिए मुझे जो है एक साल इंतजार करना पड़ गया क्योंकि इसकी ये जगह जो है बिल्कुल खाली थी। तो पहले मैंने सोचा कि चलो अभी तो मतलब है नया चैनल है, हम इसको ऐसे ही बना देते हैं, तो हम बता देंगे कि भाई ऐसे होता है, ऐसे हो सकता है। फिर मेरे को लगा कि नहीं, मेरे को अच्छे से जो है इसको प्रेजेंट करना है, तो मैंने जो है ये topiyari क्रिएट करी है, जिसकी इस समय बाज़ार में कीमत पाँच से सात हज़ार रुपये लग चुकी है, क्योंकि मैंने एक मित्र को दिखाई है तो वो कह रहा है कि पाँच से सात हज़ार तक ये कोई भी नर्सरी वाला ले लेगा और आगे जो है दस से पंद्रह हज़ार इसकी कीमत जाके पड़ेगी, जिसको मैंने तीन साल में डेवलप किया है। तो इस ढंग से ये एक बहुत अच्छा इनकम सोर्स बन सकता है उन लोगों के लिए जो घर में गार्डनिंग कर रहे हैं, वो अपना गार्डनिंग करें। इस ढंग से बहुत सारे जो है अपनी फिगर्स क्रिएट करें और नर्सरी वालों को जाके दें। आज की डेट में हर नर्सरी वाला कुछ यूनिक आइटम्स रखना चाहता है ताकि वो अपने कस्टमर्स को जो है अट्रैक्ट कर सके। चाहे दो चार आइटम उसके बाद पड़ी हो, चाहे वो बिके चाहे ना बिके, पर कस्टमर अट्रैक्ट जरूर होता है और देखकर वो आइडियाज़ भी लेके जाता है। तो जो लोग आइडियाज़ लेके जाते हैं तो वो उस नर्सरी को बार बार विजिट करते हैं। तो नर्सरी वाले जो है इनको रखना पसंद करने लगे हैं, तो इसलिए जो है इनकी कॉस्ट बढ़ने लगी है। डिज़ाइनिंग का आने वाला समय डिज़ाइनिंग का ही रह जाएगा। अब सिंपल पौधे तो जैसे पोर्टुला का हो गया, ये सब पौधे तो आम हो चुके हैं, बहुत कॉमन हो चुके हैं, आप घर में ही लगा लेते हैं, नर्सरी तक जाना भी पसंद नहीं करते हैं। तो लेकिन यही एक ऐसा पौधा है जो फ्री में आप अपना बिना पैसा खर्च करें आप गार्डनिंग शुरू कर सकते हैं अगर, तो वो इससे ही कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जैसे ये cuttings है, और यही आप लगा दें, आपके ढेर सारे पौधे बन जाएंगे। नो डाउट कि टाइम लगेगा, एक से दो साल लग जाएंगे आपको, लेकिन आप <clears throat> बड़े आराम से जो है, मतलब आपको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है इसके, बहुत ज़्यादा केयर नहीं मांगता ये, आप आराम से जो है डेवलप होता रहेगा। और आपने बस कभी जो है हफ्ते में दो बार इसको जाके, तीन बार जाके पानी दे देना, डिपेंड करता है किस सीज़न पे। जैसे अगर विंटर आ जाएगी तो आप हफ्ते में एक बार भी देंगे तो भी सफिशिएंट होगा, लेकिन समर में दो बार, कम से कम तीन बार आपको वीक में जो है पानी देना पड़ेगा, लेकिन उतना भी इसके लिए सफिशिएंट है। तो देखिए अभी हम इसको बाहर निकालेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि रूट कैसे जो है ये रूट बाउंडिंग हो चुकी है और हमें इसकी जड़ों को छेड़े बिना, देखो दो बताते हैं कुछ लोग कि भी इसकी जड़ को काट दें, ये कर दें, वो कर दें। मैं बिल्कुल साफ बता रहा हूँ क्योंकि इसको रूट बाउंडिंग पसंद है। जब इसको रूट बाउंडिंग पसंद है तो फिर इसकी रूट्स को काटने का या कटाई छटाई करने का क्या मतलब रह जाता है। आप कटाई छटाई करके रूट फिर छोटी कर रहे हैं, फिर उसको बढ़ने में समय लगेगा। तो बेटर है कि आप इसको बिल्कुल कट ना करें और बिल्कुल ऐसे निकालें और सीधा दूसरे पॉट में, बड़े पॉट में शिफ्ट कर दें। ये तीन इंच का पॉट है, तीन इंच क्या होते हैं आप देखिएगा, ये ये मेरी फिंगर जो है नौ इंच का है मेरा, ये तीन इंच का पॉट है, बहुत छोटा सा पॉट है और उसके अंदर ये इतनी डेवलपमेंट ले गया है। देखिए आप देख पा रहे हैं आप। मैं और भी पौधे दिखाऊंगा मेरी आगे आने वाली वीडियोस अगर आप देखते रहेंगे रेगुलर तो आप देख के हैरान हो जाएंगे। मैं ऐसे ऐसे तथ्य सामने ला रहा हूं जो लोग विचार नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मैं जो है कम से कम पचास साल से जो है गार्डनिंग में हूं, तो जो मैंने सीखा है, अब मेरी उम्र हो गई है, मैं सोचता है जो मेरे मैंने सीखा है मैं आप लोगों को दे के जाऊं ताकि अगली जनरेशन जो है उसको और आगे बढ़ाए। तो ये देखिएगा, ये तकरीबन दो फुट यहाँ से ले चुका है, अगर इसको भी मैं सीधा कर लूँ तो डेढ़ फुट ये यहाँ से भी ले चुका है, क्योंकि ये Figure क्रिएट हो रही है, इसमें एक भी इसकी शाखा को हम कटिंग नहीं करेंगे अभी, क्योंकि हम जब जो जब हमें इसकी डेंसिटी को भरना होगा तो यही सारी काम आएंगी। हम बिल्कुल इसको जैसे डेवलप हो रहा है होने देंगे। अभी तकरीबन मैं चाह रहा था कि मैं विंटर आने से पहले पहले इसकी जो है इसकी जो है मैं टोपियारी बना दूं, एक मतलब एक Figure क्रिएट कर दूं। तो अभी मेरे को लग रहा है कि इसके अंदर बहुत कमियां हैं, अभी Figure क्रिएट करना सही नहीं रहेगा। हाँ, खाली दिखाने के लिए मैं शेप दिखा सकता हूँ कि ऐसे बन चुकी है, लेकिन आप भी इसमें बताएं कि इसका क्या बन सकता है। आप देखिएगा इसका, आप मैं आप आप कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे बताएं दोस्तों कि इसका क्या बनाया जा सकता है। मैंने तो कुछ सोचा हुआ है, हो सकता है कि कोई बेटर आइडिया मुझे आप दे दें और मैं जो है इससे वो क्रिएट कर पाऊँ। तो अभी जो है इसको हम निकालेंगे और इसको रिपोर्ट करेंगे। तो हम इसको बाहर निकालते हैं। मैंने हल्का सा जो है इसको हिला के लूज कर लिया है ताकि जो है ज़्यादा समय ना लगे। ये देखिए बिल्कुल इसका रूट बॉल पूरे गमले की तरह बन के आया है। देखिए आप देख पा रहे हैं आप। और ये इसकी वायर को इसने छोड़ दिया है, इसके नीचे हमने ये, मैं दिखा देता हूँ, ये वायर डाल के हमने इसको रोका था, वायर से बांधा था और बहुत सारे हमने इसके नीचे होल कर दिए थे। ये तीन इंच का पॉट है और ये देखिएगा, ये इतना छोटा सा पॉट है और इसमें हमने यहाँ पे होल करके इसमें वायर बांध के इसको रोका था और ये क्रिएट किया था। अब इसकी जो, क्योंकि ये लेंटर वायर होती है जो बहुत सस्ती आ जाती है, आप दस रुपए की लेंगे तो आपकी साल भर ख़त्म नहीं होगी। तो इससे बांध देते हैं। तो इसमें एक तो आयरन होता है तो ये नुकसान नहीं देता, पौधे को आयरन मिलता रहता है। और दूसरा ये ज़्यादा जब इसको पानी मिलता है तो ये जो है अपने आप से गल जाती है, जैसे अंदर से ये ख़त्म हो गई है तो इसने अपने आप जब हमने खींचा तो इसने छोड़ दिया है। तो ये हमने पहला स्टेप ले लिया। अब हम जो है इसको रिपोर्ट करेंगे और देखिएगा किस ढंग से मैं रिपोर्ट करता हूँ। देखिए, मैंने टाइम बचाने के लिए मिट्टी पहले से बना रखी है। मुझे कोई इसमें बहुत विशेष कुछ डालने की ज़रूरत नहीं होती है, इसको खाली फास्फोरस की ज़रूरत होती है। तो आप डीएपी दे सकते हैं, आप इसके अंदर बोन मील डाल सकते हैं, बस दो बहुत है। सिंगल सुपर फॉस्फेट इसमें नहीं डालना है, उसका कोई यूज़ नहीं है क्योंकि इसमें कोई फल फूल नहीं आते हैं। और जो रूट्स के डेवलपमेंट के लिए डीएपी सफिशिएंट है, डाई अमोनिया फॉस्फेट। ये अब इसको डेवलपमेंट होने के लिए छोड़ दिया जाएगा। तो इस ढंग से अगर आप भी पहले जो है इसको छोटे पॉट में लगाएं और जब छोटे पॉट में ये डेवलप हो जाए तब आप इसको बड़े पॉट पे शिफ्ट करें। उससे क्या होगा कि इसको अच्छे से नाइट्रोजन मिलेगा और जो है फास्फोरस मिलेगा, तो ये इसकी शाखा और अच्छी होती जाएगी और पूरा जो है इसके अंदर डेवलपमेंट हो जाएगा और इस ढंग से जो है आप इसे फिर एंजॉय कर पाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। Happy gardening.